दोस्तों नमस्कार। दोस्तों इस वीडियो में हम एक ऐसे फल के बारे में बात करने जा रहे हैं जो जल फल कहलाता है, क्योंकि सर्दियों के मौसम में यह तालाबों के जल की सतह पर तैरने लगता है। यही नहीं, यह जल फल जहां खुद ठंडी तासीर का होता है, वहीं पोषक तत्वों, विटामिन्स, खनिज तत्वों का भंडार होता है। खास बात यह है कि जब यह कच्चा होता है तो दूध जैसा रस वाला होता है। कहते हैं इसमें प्राकृतिक आयोडीन की भरपूर मात्रा होती है, जिसके कारण यह थायराइड रोग का भी महाकाल साबित होता है। तभी तो इसे कितने ही रोगों में उपयोगी माना गया है। इस जल फल को सिंघाड़ा कहते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं सिंघाड़ा फल के विभिन्न भाषाओं में नामों के बारे में। इसे संस्कृत भाषा में श्रृंगाटक, जलफल, त्रिकोण फल, पानी फल, वहीं हिंदी भाषा में इसे सिंघाड़ा, सिंहाड़ा, उड़िया में पानी सिंघाड़ा, कन्नड़ में सगाड़े, गुजराती में सघोड़ा, तमिल भाषा में चिमकारा, सिंगारा कोट्टाई, बंगला में पानी फल, सिंगारा, पंजाबी में गोनरी, मराठी में सिंगाड़े, मलयालम में करीम पोल्लम आदि नामों से इसे पुकारा जाता है। वहीं अंग्रेजी भाषा में इसे water caltrop, Indian water chestnut, singhada nut, वहीं लैटिन भाषा में सिंघाड़ा फल को ट्रापा नटांस, ट्रापा बिस्पनोसा आदि कहकर पुकारते हैं। इस प्रकार सिंघाड़ा फल के विभिन्न भाषाओं में नाम आदि होते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं इसके उत्पत्ति स्थानों के बारे में। वैसे तो भारत के प्रत्येक राज्य में इसे तालाबों में बोया जाता है, लेकिन उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिमी बंगाल, उड़ीसा तथा झारखंड आदि राज्यों में इसकी खूब खेती की जाती है। इसकी फसल सर्दियों के मौसम में यानी अक्टूबर माह में फल देने लगती है। यह जल फल सभी के लिए बहुत उपयोगी, गुणकारी माना गया है, तभी तो सभी इसे बड़े चाव से खाते हैं। यह फल कच्चा पक्का दोनों ही रूपों में खूब स्वादिष्ट लगता है। तो दोस्तों इस प्रकार सिंघाड़े फल के नाम आदि होते हैं। तो दोस्तों जड़ी बूटियों का प्रयोग करें और अपने व अपने परिवार के स्वास्थ्य की रक्षा करें। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं सिंघाड़ा फल के बारे में और अधिक जानकारी लेकर। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय आयुर्वेद।